नमस्कार दोस्तों, 8 Ball pool के नए सीज़न का अपडेट आ गया है। नए सीज़न का नाम होगा शकफू। ये सीज़न 27 मार्च को स्टार्ट होगा और 17 अप्रैल तक चलेगा। इस सीज़न में एक नया इवेंट आएगा और उस इवेंट में आपको एक ब्रांड न्यू क्यू मैक्स करने के लिए मिल जाएगी। इवेंट का नाम होगा Chalk Fu Knockout और इस क्यू का नाम होगा Chalk Fu knockout cue. Season तो 27 मार्च को स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन इवेंट 30 मार्च को स्टार्ट होगा, ये बात ध्यान रखें। और इवेंट 30 मार्च से 15 अप्रैल तक चलेगा। इवेंट का नेचर क्या होगा और इस इवेंट में हमें क्या करना होगा, ये सब जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें। Welcome back दोस्तों, मैं हूं अरविंद राज और आप देख रहे हैं आपका अपना favourite channel 8BP solutions. Video में आगे बढ़ने से पहले मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सोच क्या रहे हैं, अभी तुरंत इसे सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको मिलती है 8 Ball pool की सारी जानकारी पूरी डिटेल्स के साथ में। इस इवेंट में क्या होना है अब ये भी देख लेते हैं। ये इवेंट तीन राउंड का इवेंट होगा। राउंड वन तीस मार्च से एक अप्रैल तक चलेगा, राउंड टू छः अप्रैल से आठ अप्रैल तक चलेगा और उसके बाद फाइनल राउंड तेरह अप्रैल से पंद्रह अप्रैल तक चलेगा। बीच में इसमें टाइम की गैपिंग भी रहेगी। यहाँ पर सिंपली आपको पुल पॉइंट्स जमा करने हैं और एक लीडर बोर्ड आएगा जैसा कि शोडाउन में होता है। उस लीडर बोर्ड में आपको पुल पॉइंट्स की हेल्प से टॉप ट्वेंटी में अपनी जगह बनानी है। ये लीडर बोर्ड पचास प्लेयर्स का भी हो सकता है और सौ प्लेयर्स का भी हो सकता है, लेकिन आपके लिए ज़रूरी ये है कि आप टॉप ट्वेंटी में रहें। तो फर्स्ट राउंड में जो लोग टॉप ट्वेंटी में होंगे वो लोग नेक्स्ट राउंड में चले जाएंगे। फिर जब छः अप्रैल को सेकंड राउंड स्टार्ट होगा, सेकंड राउंड में भी यही करना होगा, पुल पॉइंट्स की हेल्प से लीडर बोर्ड में टॉप ट्वेंटी में रहना होगा। जब आप राउंड टू भी क्लियर कर लेंगे तो आपको ऑटोमेटिक फाइनल राउंड में एंट्री मिल जाएगी। आपको क्यू भी मिल जाएगी और क्यू के अपग्रेड पीसेस भी मिलते रहेंगे। तो फाइनल राउंड का अभी स्ट्रक्चर क्लियर नहीं है कि किस तरह से इसमें क्यू मिलेगी और किस तरह से आगे के पीसेस मिलेंगे। तो ये डेट्स आपके सामने आ रही हैं और यहीं पर सारे रूल्स भी लिखे हुए हैं। अब नज़र डाल लेते हैं Chalk Fu Knockout क्यू की डिटेल्स पर। इस इवेंट के दौरान आप इसे लेवल मैक्स तक ले जा सकते हैं और सभी क्यूज़ की तरह इसको भी मैक्स करने के लिए 600 क्यू पीसेस चाहिए होंगे। इकतालीस लेवल पर जाकर ये मैक्स हो जाएगी और ओपन होने पर और हर अपग्रेड पर ये 25 सीसीपी आपको देकर जाएगी। इस क्यू की रिचार्ज कॉस्ट 5000 कॉइन्स है। मुझे लग रहा है कि ये क्यू भी लोग आसानी से मैक्स कर ले जाएंगे। तो दोस्तों बस यही था आज का अपडेट। जितनी जानकारी मेरे पास अभी तक अवेलेबल थी वो मैंने आपको बता दी। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।